नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अक्षय। आज हम review करेंगे new Nissan Magnite kuro edition का। ओनली ब्लैक कलर के अंदर अवेलेबल है ये। ये आप अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं Nissan Magnite manual transmission XV variant, जिसकी प्राइस है eight lakh twenty eight thousand rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे एलिना निसान का। अगर आपको निसान का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना हो, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, विजिट कीजिए एलिना निसान हिसार के अंदर। चलिए शुरू करते हैं हम इंजन से। यहाँ पर आपको मिलते हैं टू इंजन ऑप्शन। एक है आपका 999 सीसी का वन लीटर इंजन पेट्रोल के अंदर, जो प्रोड्यूस करता है 72 P S six thousand two fifty R P M पर। टॉर्क आपको 96 न्यूटन मीटर का मिलता है 3500 आरपीएम पर। उसके अंदर ट्रांसमिशन ऑप्शन आपको मिलते हैं मैनुअल ट्रांसमिशन फाइव स्पीड और आपको five speed easy shift transmission gearbox. और एक आता है आपका 999 सीसी का one litre turbo petrol engine, जो प्रोड्यूस करता है 100 पी एस 5000 आरपीएम पर। टॉर्क आपको 160 न्यूटन मीटर का मिलता है 2800 से लेकर 3600 आरपीएम पर। और इसके अंदर ट्रांसमिशन ऑप्शन आपको मिलते हैं फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी गियरबॉक्स। दोनों ही इंजन आपको पेट्रोल के अंदर अवेलेबल हैं। बात करते हैं की की। आपको कुछ इस प्रकार की की देखने को मिलेगी। की के ऊपर आपको निसान का लोगो, लॉक अनलॉक का बटन दिया जाता है, सिल्वर फिनिश है, और पीछे आपको बटन दिया जाता है जिससे आपकी मैनुअल की है वो आप एक्सेस कर पाएंगे अगर आपकी कार की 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 बैटरी डेड हो जाती है तो। बात करते हैं dimensions की। यहाँ पर आपको लेंथ 3.9 मीटर, विड्थ आपको 1.7 मीटर, हाइट आपको 1.5 मीटर, व्हील बेस आपको 2.5 मीटर, ग्राउंड क्लियरेंस आपको दिया जाता है 205 mm का, टर्निंग रेडियस 5 मीटर का। निसान का लोगो, उसके नीचे आपको फ्रंट कैमरा, ग्रे कलर के अंदर आपको ग्रिल दी जाती है, पियानो ब्लैक फिनिश, और यहाँ पर आपको मिलती हैं sleek halogen headlamps with indicator के साथ आते हैं। उसी के नीचे आपको एलईडी डीआरएल दिए जाते हैं। यहाँ पर आपका लगेगा टोइंग हुक। इससे ऊपर वाले वेरिएंट में आपको एलईडी फॉग लैंप्स मिलेंगे। यहाँ पर आपकी लगी नंबर प्लेट। ग्रे कलर में आपको फ्रंट बम्पर दिया जाता है। ये आपका दूसरी साइड का LED DRL, ground clearance 205 mm की मिलती है आपको। ऐसे देखती है आपकी गाड़ी की फ्रंट लुक। और ये देखिए साइड प्रोफाइल लुक फ्रंट की। आइए बात करते हैं हम अब फ्रंट suspension की। यहाँ पर आपको दिया जाता है MacPherson strut with lower transfer link, solid step bar with grip bush, double acting suspension.
फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक दी जाती है। फ्रंट में आपको रेड ब्रेक कैलिपर दिए जाते हैं। एम आर एफ वंडर के आपको टायर दिए जाते हैं। टायर सेक्शन आपको मिलता है one ninety five sixty R sixteen eighty nine H. M R F का टायर है। रेड ब्रेक कैलिपर, सेंटर में निसान का लोगो, और यहाँ पर आपको मिलते हैं ब्लैक कलर के अंदर डायमंड कट अलॉय व्हील्स। बहुत ही अट्रैक्टिव डिज़ाइन है। यहाँ पर आपको क्रोम के अंदर मैग्नाइट लिखा हुआ मिल जाएगा। फ्रंट वाइपर वॉशर के साथ। बॉडी कलर्ड आपको ओ आर वी एम दिए जाते हैं with integrated L E D turn indicator के साथ। उसी के नीचे आपको दिया जाता है कैमरा, 360 डिग्री कैमरा आता है आपको एक्स we variant के अंदर। ब्लैक कलर में आपको साइड क्लैडिंग दी जाती है। रिक्वेस्ट सेंसर दिया जाता है, मैनुअल की लगाने के लिए आपको ऑप्शन दिया जाता है। ड्राइवर साइड ब्लैक कलर में आपको रूफ रेल्स दी जाती है। 50 के जी मैक्सिमम पेलोड है इनका। ब्लैक कलर में आपको शार्क फिन एंटीना दिया जाता है। बात करते हैं फ्यूल टैंक की, यहाँ पर आपको दिया जाता है 40 लीटर्स का। रेयर में आपको दिया जाता है twin tube telescopic shock absorber double acting suspension. M R F Wonder के आपको टायर दिए जाते हैं। रेयर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेगी, निसान का लोगो, और ये आपके ब्लैक कलर के अंदर diamond cut alloy wheels. Rear tyre profile की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिया जाता है one ninety five sixty R sixteen eighty nine H tyre section. Spoiler है, high mount stop lamp, rear defogger, rear wiper washer के साथ। और यहाँ पर आपको मिलते हैं स्प्लिट टेल लैंप्स। क्रोम के अंदर आपको निसान का लोगो और मैग्नाइट लिखा हुआ मिल जाएगा। ये दूसरी साइड का आपका स्प्लिट टेल लैंप इंडिकेटर के साथ। फोर रेयर पार्किंग सेंसर दिए जाते हैं आपको। यहाँ पर लगेगी आपकी number plate, reflector, rear parking camera है, अडेप्टिव गाइडलाइन के साथ आता है। ये आपका एग्जॉस्ट नोट।
नंबर प्लेट के ऊपर गिरने के लिए आपको लाइट दी जाती है। बूट आप पीछे बटन दिया गया है टेल गेट के ऊपर, आप वहाँ से ओपन कर पाएंगे। आइए मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको बटन मिलता है, हाइड्रोलिक्स मिलते हैं आपको यहाँ पर, रेयर पार्सल शेल्फ, हुक मिलता है यहाँ पर, लाइट दी जाती है, हुक मिलता है। 336 लीटर का बूट स्पेस मिलता है आपको। लोडिंग लीप याद है। आइए मैं आपको स्पेयर व्हील दिखा देता हूँ। उसके लिए आपको इसे उठाना पड़ेगा और यहाँ पर आपका प्लेस है स्पेयर व्हील। टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 165 80 R 14 85 R tyre section. बात करते हैं सेफ्टी की। यहाँ पर आपको dual front airbags, 3.8 seat belt with pretensioner, load limiter, ABS, EBD, VDC, HSA, TCS, HBA, auto roll bar, rear parking sensors, immobiliser, child lock, automotive warning hazard on heavy braking, seat belt reminder, anti theft alarm, speed sensing lock और आपको TPMS, trumpet horn, impact sensing unlock मिलता है। फ्रंट डोर ओपन करने के बाद यहाँ पर देखेंगे आप वाइड ओपन होता है और यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक कलर के अंदर लीवर दिया जाता है जिससे आप डोर है उसे खोल पाएंगे। और ये आपका डोर लॉक करने के लिए यहाँ पर आपको लीवर दिया जाता है। ये देखिए, fabric finish, white stitching, piano black finish, ORVM के adjustment, power window up and down के लिए बटन, थोड़ी सी स्पेस पकड़ने के लिए, 1 लीटर बॉटल होल्डर, ये आपका स्पीकर। यहाँ पर आपको स्कफ प्लेट नहीं दी जाती है, एसेसरीज के अंदर अवेलेबल है। मैनुअली आप हाइट एडजस्ट कर पाएंगे। ये आपका फ्यूल लिड ओपन करने के लिए लीवर, सीट आगे और पीछे करने के लिए यहाँ से आप कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको सीट के ऊपर टेक्सचर दिया जाता है, ब्लैक एंड बेज कलर के अंदर आपको सीट दी जाती है। हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट, ऐसे दिखती है आपकी सीट बेल्ट। मैनुअल ट्रांसमिशन है तो इसके अंदर आपको dead pedal, clutch, brake and race दी जाती है।
और ये आपका ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ ऑन करने के लिए बटन, लाइट एडजस्टमेंट के लिए button, texture piano black finish, AC vent के चारों तरफ ऐसे दिखता है आपको डैशबोर्ड, एयरबैग की branding, piano black finish AC vent के चारों तरफ। और यहाँ पर आपको टेक्सचर मिलता है। ग्लव बॉक्स ओपन करते हैं, डीप आपको ग्लव बॉक्स दिया जाता है, उसके अंदर लाइट दी जाती है आपको येलो कलर की। इसे ओपन करते हैं हम अब। यहाँ पर आपको को पैसेंजर साइड वैनिटी मिरर दिया जाता है और ये पूरी तरह ओपन नहीं होता, थोड़ी सी स्पेस छोड़ देता है। इसे बंद कर देते हैं। यहाँ पर आपको ग्रैब रेल्स दिया जाता है, को पैसेंजर साइड लाइट दी जाती है येलो कलर के अंदर। ऊपर आपको सेंसर दिख रहा होगा लाइट के पास ही। लाइट के नीचे आपको I R V M दिया जाता है। ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको माइक प्लेस है और ये देखिए ये भी जगह छोड़ देता है। इसे बंद कर देते हैं और ऐसे दिखता है आपका steering wheel, three spoke steering wheel आता है, पियानो ब्लैक फिनिश। ये आपके एम आई डी के कंट्रोल के बटन, मेन्यू खोलने के लिए, बैक करने के लिए, अप एंड डाउन स्क्रॉल करने के लिए बटन दिया जाता है आपको एम आई डी का। सेंटर में आपको दिया जाता है निसान का लोगो, हॉर्न की branding, S R S airbag की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको volume up and down, source mode up and down करने के लिए और आपको कॉल उठाने, काटने और वॉइस असिस्ट एक्टिवेट करने के लिए बटन दिया जाता है। लाइट का कंट्रोल, वाइपर का कंट्रोल और यहाँ पर आपको लीवर दिया जाता है। इसे ओपन कर कर आप अपनी हाइट के मुताबिक up and down steering wheel को एडजस्ट कर पाएंगे। एम आई डी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 17.78 सेंटीमीटर का T F T advance drive assist display मिलता है, जो आपको शो करता है speed, tachometer, gear shift indications, three D welcome animation, battery status, coolant temperature, T P M S, door open warning indicator, time, date, seat belt reminder, outside thermometer जैसे कई फीचर्स आपको ये शो करेगा। एवरेज किलोमीटर भी आपको शो करेगा ये। डिमिंग कंट्रोल मिलता है आपको, जिससे आप डिस्प्ले की ब्राइटनेस को अप एंड डाउन कर पाएंगे कुछ इस तरह से। साइड में आपको लो फ्यूल वार्निंग भी दिख रहा होगा।
और ऐसे दिखता है आपका एंड में मीटर बैक होने बाद। सेंटर में आपको एसी वेंट दिए जाते हैं दो। नॉब के ऊपर आपको थोड़ा सा क्रोम देखने को मिलेगा, चारों तरफ आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिलेगी। इंफोटेनमेंट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 20.32 सेंटीमीटर का floating touch screen infotainment screen दी जाती है, जो आपको wireless CarPlay, Android Auto, trip meter, eco snoring, eco coaching, rear view camera, adaptive guidelines के साथ H V A C air flow indication, voice recognition, WhatsApp notification, WiFi connect आपको दिखाता है। डिवाइस के अंदर आपको device manager, Bluetooth option, WiFi, total system के अंदर language, clock, factory set, system version आपको शो करेगा। होम बटन पर आपको radio, media, phone, driving setting और स्मार्टफोन इंटीग्रेशन शो करेगा। Trip report, eco coaching, acceleration, gear shift जैसे आप कई फीचर्स यहाँ पर देख पाएंगे अपनी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पर आपको बटन दिए जाते हैं लॉक करने के लिए, हैजार्ड का बटन, और उसी के नीचे आपको दिए जाते हैं एसी कंट्रोल, ऑटो एसी आता है। और ये देखिए क्रोम फिनिश नॉब के ऊपर, wireless charging pad, idle start stop button, USB type A port और उसी के ऊपर 12 वोल्ट पोर्ट, थोड़ी सी स्पेस दी जाती है। 5 speed manual transmission gear box, piano black finish चारों तरफ, और ये लेदरेट टच के साथ आता है। 2.5 एयर फिल्टर आता है कार के अंदर। ये आपके cup holders, hand brake, chrome knob, fabric arm rest है वाइट स्टिचिंग के साथ, और ये ओपन नहीं होता है, स्लाइडेबल भी नहीं है ये। और कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा आपका डैशबोर्ड। आइए अब हम चलते हैं रियर पैसेंजर सीट पर। आगे वाली सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट है, मेरी हाइट है 5.8 feet. Rear passenger side door बहुत ही वाइड ओपन होता है, जिससे आप इन एंड आउट हो पाएंगे। ये आपका डोर लॉक अनलॉक करने के लिए, पियानो ब्लैक आपको लीवर मिलता है खोलने के लिए, फैब्रिक फिनिश वाइट स्टिचिंग के साथ, piano black finish, power window up and down button, थोड़ी सी स्पेस, डोर को पुश करने के लिए one litre bottle holder, speaker, ये आपकी फैब्रिक सीट, सीट के ऊपर प्रोटेक्शन मिलता है, आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट है, थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट है, एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट दिए जाते हैं, ओनली टू, सेंटर पैसेंजर को कोई भी हेडरेस्ट नहीं मिलेगा। Armrest with twin cup holder के साथ आता है। नी रूम आपको देखिए कुछ इतना मिलेगा। और ये आपका मैगजीन होल्डर, नी रूम बेहतरीन है। अंडर थाई सपोर्ट की बात की जाए तो आपको बेहतरीन मिलता है। हेड स्पेस की बात की जाए तो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। 6.5 फीट का पर्सन भी इजीली यहाँ पर बैठ सकता है। लाइट दी जाती है जो कि येलो कलर के अंदर आती है। ग्रैब रेल्स दोनों साइड दिए जाते हैं आपको। और ये देखिए आपका arm rest, sturdy arm rest है। रियर एसी वेंट, क्रोम की फिनिश, उसी के नीचे आपको 12 वोल्ट पावर सॉकेट मिलता है। कोई भी हम्प नहीं देखने को मिलेगा, मिनिमम सा है, कोई भी इशू नहीं आएगा। थ्री पर्सन ईजिली यहाँ पर सिट कर सकते हैं। और ऐसे दिखता है आपका डैशबोर्ड। बताइए कैसी लगी आपको new Nissan Magnite Kuro edition XV variant का कमेंट सेक्शंस के अंदर। नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आने वाली बेहतरीन वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट अवश्य लगाइए जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, और जब आप बाइक राइड कर रहे हैं तो आप हेलमेट अवश्य लगाइए। सभी को राम राम, भारत माता की जय, जय हिंद।